प्लार प्यारे बच्चो इस वीडियो में प्लस वन क्लास के मैच सब्जेक्ट के चैप्टर नमबर 8 बाइनोमेल थोरम की एक्ससाइज 8.2 कर रहे हैं हमारे सामने क्वेस्टर नमबर 1 & 2 क्या निकालना है find the coefficient of क्या x raise to power 5 in x plus 3 raise to power 8 इसमें कहां पे x raise to power 5 होगा उसका हमने क्या निकालना है coefficient निकालना है a raise to power 5 b raise to power 7 का in a minus 2b raise to power 12 में या तो हम पूरा expand करके फिर उसमें ढूंडें बट हमारे पार शोटकट है हम माल लेते हैं लेट जो हमारी जनरल ट्रम है लेट टी आर प्लस 1 है एक्स रिस टूपावर 5 जनरल ट्रम है एक्स रिस टूपावर 5 अब ज इकल टू एट तो जनरल ट्रम हमारे पास टी आर प्लस 1 का फार्मूला क्या होता था एन सी आर एक्स रिस टूपावर 8 माइनस आर एंड बी रिस टूपावर आर यह होती हमारे जनरल ट्रम तो इस केस में हमारे पास क्या होगा जनरल ट्रम टी आर प्लस 1 एन की वैली हमारे पास 8 c r a हमारा क्या है x x raise to power 8 minus r and b हमारे पास क्या है 3 3 raise to power r मुझे क्या चाहिए x raise to power 5 तो compare कर देंगे मैं इसके साथ comparing जब हम compare कर रहे हैं तो 8 minus r is equal to क्या हो गया 5 यहां से r की value इसको इदर लेके आएंगे तो r is equal to हमारा कितना होगा 3 होगा so put कर दीजिए that means p 3 plus 1 यहां पर हमारे पास होगा क्या होगी यह 8 c 3 8 c 3 x raise to power 8 minus 3 means 5 and 3 raise to power 3 but मुझे क्या चाहिए सिरफ coefficient चाहिए तो यह नहीं हमें तो x raise to power 5 आलेगा क्या चाहिए coefficient सो coefficient क्या हो जाएगा 8 c 3 into 3 raise to power 3 8 c 3 का मतलब 8 into 7 into 6 upon 3 into 2 into 1 and 3 raise to power 3 3 का मतलब हो गया 27 3 2 जा 6 इसको हम multiply करते हैं तो हमारे पास हो गया 189 into 8 151 1512 is the coefficient of x raise to power 5 in the expansion of x plus 3 raise to power 8 हो गया ठीक है चलिए ऐसे हम च्वसा नमबर 2 करते हैं तो सेकिंड में भी हम ऐसे करते हैं क्या कहा हमने लेट लेट टी आर प्लस वन है ए रेस तूपावर 5 और बी रेस तूपावर 7 तो जनल ट्रम हमारे पास क्या हो जाएगी यहां पर हमारे पास एन की वैल्यू कितनी है एर एन इस इकल टूट्वल सो टी आर प्लस वन हमारे पास क्या बन जाएगा 12 c r 12 c r a raise to power थोड़ा सा निचे लिख लेता हूं ताकि वहां पर confusion ना हो हमारे पास 12 c r a raise to power 12 minus r and b हमारे पास क्या है minus का 2 b raise to power raise to power r अब compare कर दें क्योंकि मुझे b raise to power क्या चाहिए 7 तो b raise to power 7 तो हमारे पास यहां पर ही होगी या इसमें comparing कर देते हैं comparing 12 minus r को मैं 5 से compare करता हूं a की power को ठीक है तो r की value हमारे पास कितनी होगी 12 minus 75 तभी तो होगा r की value मुझे 7 मिल गई अब हमारे पास क्या बन जाएगा so t 7 plus 1 मतलब 8 तो term होगी वो होगी हमारे पास 12 c 7 a raise to power a raise to power 12 minus 7 कितना हो जाएगा 5 and minus 2 b raise to power r की value होगी 7 मुझे तो सिरफ coefficient चाहिए तो coefficient क्या होगा coefficient होगा हमारे पास 12 c 7 यह नहीं चाहिए b raise to power 7 नहीं चाहिए minus 2 raise to power 7 भी होगा 12 c 7 का मतलब क्या हो गया 12 c 7 12 c 7 is equal to 12 c 5 होता था हमारे पास n c r is equal to n c n minus r के equal होता है तो मैं इसको लिख सकता हूं 12 c 5 into negative होगा क्योंकि हमारे पास odd है तो यह हमारे पास minus आ गया and 2 raise to power 7 कितना होगा 2 4 8 16 32 64 and 128 so this is 128 soul कर दीजे भाई negative में आएगा 12 11 10 9 and 8 divided by 5 into 4 into 3 into 2 into 1 into 128 आप इसको सोल कर ले ना आ इंक 5 2 जा 10 से हमारे पास यह कैंसल हो गया 4 3 12 से हमारे पास यह कैंसल हो गया minus इसको जब आप सोल करेंगे 101376 आपका अंसर आएगा यह हमारा final क्या हो गया कोफिसेंट हो गया a raise to power 5 b raise to power 7 in a minus 2 b raise to power 12 बहुत ही असान सा था चलिए इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में अगले आप फिर मिलते हैं तब तक के लिए जया ही जया भाट